मेरा पीछे जो आप रॉकी पाड जो देख रहे हो इतना जो पत्थर आप देख रहे हो भी अगर यहाँ पर खड़ा हूँ मेरा बैगरांड में कितना अच्छा एक फ्रेम तहीं आ रहे हो सिर्फ दूर दूर तक देखो सिर्फ वाइट सैंड भी सो अभी एक जगा में हम लोग जाने वाले आप देखना चाहते हो कहाँ पर आओ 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 चल्दी आओ देखो यूजियली हम दोनों को टाइम ने मिलता है एक साथ घूमने जाने का अगे मेरा भी जल्दी काम कम हो गया इसका तो जल्दी चुट्टी ओ गया इ iki दो जल शुट्टी हो गया हुए हुआ। उस भी हम लोग जा रहे हैं तरब जो कि इस राश्ते से जाते हैं और इससे पहले एक ब्लॉग और रख चुका है जो कि में अपना भाई लोग के साथ गुमने के लिए गया था तो अभी का जो है अपना बीवी के साथ जा रहा हूं और फाइनली हम दोनों जा रहे हैं काला पत्थर बीच अभी ऐसा रस्ता में सोचो कि गोप्रो को मैं कितना मिस कर रहा हूं मैं कैमरा पकर के अजा गोप्रो की तरह फील दे रहा हूं लेकिन मैं सही में गोप्रो को बहुत मिस कर रहा हूं और गोप्रो रहा था कितना अच्छे से में अपना कैमरा में पिट करके मैं कंटिनू कंदेरा हो जाता है लेकिन उसके साथ साथ अभी बारिज भी आ सकता है तो कोई भरोसा नहीं हम लोग रेनकोट भी नहीं लाए कैमरा तो ला लिये लेकिन अभी पता नहीं में दोनों पौल करे पिशुआन है काला पत्तर बीच और काला पत्तर बीच अभी लोग जहां पर वक कर रहे हैं अगी तरह बिसिकल्र ही रस्ता जाता पीछे जो यहां पर गेश्ट लोगों का जगा है यहां पर आगर रस्ता आप पैचानते हो तभी आप मेरे को भी एक्जाक्ट सिक्रेट बीच महलूम नहीं लेकिन जितना दूर तक यह बीच हम लोगों को पाई वोक करके लेके जा सकता है हम लोग इतना दूर तक वाक करते ह जाएंगे एड़ एक्स्प्लोर करेंगे कि यह रस्ता कहां तक पहुसता है कालापत्थर को बेसिकली बोला जाता है संद्राइज बीच एन उसके साथ साथ फॉटोजेनिक बीच इसलिए कहते ही क्योंकि यहां पर फॉटोग्राफिट करने के लिए जगा ही जगा है यहां कॉंटेंट जूनने को आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा हर जगा में कॉंटेंट है हर जगा में आपको फॉटोग्राफिक प्लेस है अगर यहां पर खड़ा हूँ मेरा बैग्राउंड में कितना अच्छा एक फेम तहीयार हो रहा है एंड यहां पर अच्छा सा मतलब अब फोटो भी क्लिक करोगे फोट भी बहुत अच्छा आएगा इसके साथ आब वीडियो भी बनाओगे तो वीडियो भी बहुत अच्छा आएगा मैं सरहज करूँगा यहाँ पर इतना टिक्- टोक Jakeस độ यहां पर आके वीडियोग्राफी यहां पर बना सकते हो बहुत अच्छा आने वाला है क्योंकि यहां पर लाइट तो तकड़ा आता है यहां सिर्फ दूर दूर तक देखो सिर्फ वाइट सैंड बीच आप देखो सुई यहां पर खड़ाओ के आप जैसे क्लिक करोगे ना एक को मेरे कंशा ओंत अच्छा हुआ है तो पहले से तक पहला जब में यह कैमारा को खड़ा था वो ताइम में जो वीडियो कालीटी की ताइम अब तो मेरे को माहलूम ने लेकिन बोतो में कुछ नहीं कर सकता है क्योंकि इसका स्टेविलाइजर बटन है वह आण करके अलगता सकते हैं और विडियोग्राफी कर सकते हैं उससे ज्यादा मेरे को कुछ भी आता नहीं था मेरा भाई प्रोफेशनल फोटोग्राफर है तो उसको पूछा था तो वह वहला कैनॉन का लो यह वाला सीरी 600D इसको यूज करो अच्छे से इसको सीखो एक साल लगेगा सिर्फ इसक सीखने के लिए फटोग्राफी कर लूँगा थोड़ा बहुत कर लूँगा उतना नहीं एक तम प्रो लेबल में थोड़ा बहुत कर लूँगा वीडियोग्राफी तो मेरे को आता है थोड़ा बहुत अब कभी नहीं बोल सकते हो कि आपका एडूकेशन खतम हो गया आपको ह हर दिन जब तक आप जिन्दा रहोगे, जब तक आप जीते रहोगे लाइफ में, हर दिन आपको कुछ ना कुछ सीख मिलेगा, आप कभी भी यह नहीं बोल सकते कि क्यामरा का 100% आप सीख गये हो, मैं थोड़ा बहुत सीखा हूँ, अभी भी सीखना बाकी है बहुत कुछ, जितना टेकलोजी आगे बरेगा उतना ही मेरे को सीखना पड़ेगा, मेरा पीछे जो आप रोकी पाड जो देख रहे हो, इतना जो पत्थर आप देख रहे हो, सीख, स्नौक्लिंग, यह सब करके, आप देख सकते हो यह सब पोरल को, एंड एक्स्पिरियेंस कर सकते हो, अंडर वॉर्डर लाइफ एक अलगी एक्स्पिरियेंस होता है, देखो भाई में कभी स्कुबाई डाइवीं नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे को आजमा है, क्योंकि अन्दमान में यह चीज सबसे ज्यादा खास है देखो भाई मैं तो उतना प्रोफेशनल फोटोग्राफा नहीं हूँ लेकिन यह पेर को देखके मेरे को इतना लग रहा है कि यह प्रोफेशनल फोटोग्राफार आएगा तो इसको कितना अच्छा वो फ्रेम बना सकता है सो अभी एक जगा में हम लोग जाने वाले आप देखना चाहते हो कहां पेर आओ आओ चल्दी आओ पुरा नीचे से पुरा भापरी भाप देखा कॉंटेन के लिए कितना ब्हानत करना पड़ता है काला पत्तर अगर आओगे तो आपको कितना प्रोफित हो सकता है काला पत्तर का यह जो साइड में अभी हम दोनों जो वॉक करके जा रहे हैं आप अगर वॉक करोगे डेली आ फ़र भतों घी हैं ये सब खर्चा आपका बशत जाएगा उल्टा कै er किसा सबाक欢ल अटेंट कि कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कौन्थ פण से लिकश्ष्षा मिलता रहे हैं पर हैं उसके साथ साथ आप Video भी अच्छा भना पाऊगे मतलब कितना कु il備 चा प्रॉफित हो र तो followers बड़ेगा, followers बड़ेगा तो subscriber बड़ेगा, subscriber बड़ेगा तो पैसा बनेगा, brand आएगा, तो कितना profit है So ये वाला frame कितना अच्छा लग रहा है, देखो, मैं as a frame मैंने use किया एक सिर्फ एक पेर, एक गिड़ा हुआ पेर यहां पे मैं camera को रग दिया, और यहां से मैं video बना रहा हूँ, और मेरा mic भी अच्छा खासा catch कर रहा है sound को, and मैंने use किया एक फ्रेम सिर्फ एक पुराना पेर जो गिर गिर गिया था, अभी यह शायद सिर्फ सुनामी के time भी गिर सकता है, या तो normally किसी और time भी गिर सकता है, मेरे को exact पता नहीं, लेकिन आजा फ्रेम आपको कितना कुछ यहां पे मिल सकता है, इतना rocky है, इतना पत्थर है, आप कभी भी यहां पे swim नहीं कर सकते है, आप अगर swim करने की कोशिश भी करोगे, आपका chill जाएगा, मतलब skin cut जाएगा, आपका बहुत ही risk है यहां पे, दिखाई दिया, बहुत दिनों के बाद एक compact disc दिखाई दिया, जो कि अभी का दिन में, मतलब हम लोग भूली गया है, यह सब, Netflix, Hotstar, Amazon Prime, यह सब कुछ आ गया, तो यह compact disc का भी एक जमाना था, जब हम लोग CD, मतलब, वो CD drive या तो BCD drive ऐसा कुछ बोलते थे, जिसमें हम सब लेकर आके movie देखते थे, गाना सुनते थे, 2007-7 तक जैसा मेरे पास कुछ computer बगएर आया था, तो वो टाइम में में, YCT, ऐसा compact disc में में लाके खेलता था, वो CD अंदर डालके, अम लोगो game खेलना पड़ता था, तो यह सब memories, और यह मेरे का पे मिला, यहां जाके देखो, यहां पे पड़ा है, पानी के अंदर क्या है, क्रैप का बच्चा, छोटा सा क्रैप, चुपा हुआ है, देखो, वो भी जिन्दा, तो अंदेरा होना शुडू हो गया है, अभी safe to home जाना ही सबसे अच्छा रहेगा, मतलब घर की safe to home बोलना हूँ, क्या इंग्लिज, वोडर जैसे मेल लैंड में क्या होता है, कि संसेट होने के बाद भी at least आदा घंटा अच्छा खासा light रहता है, लेकिन यहां पे संसेट होने के बाद within 15 minutes यहां पे अंदेरा अच्छा खासा अंदेरा आजाता है, तो संसेट हो गया है, तो अभी हम लोग को यहां पे अच्छे से safely ह हम लोग को निकल जाना ही सही रहेगा, at least parking तक, फिर उसके बाद तो बाइक लेके घर की तरफ हम लोग पहुची जाएंगा,